आपने अब तक मेरा चैनल सस्वार ने किया तो सब्सक्राइब जरू कीजिए और इस बेल आइकोन को दबाईए नई वीडियो के लिए हलो दोस्तो आटोमाबल कार मैप को सब्सक्राइब आज हम रेनल्ड क्यूल इंजिन के टाइमिंग देखेंगे इजिए आपको उसके चैन कोपर मार्क दिया वाला है और क्रेंग्शब कोपर और क्रेंग्शब कोपर ही मार्क दिया वाली इदेखेंगे नीले दिक रहे है इदोनों क्रेंग्शब कोपर बैटते और जो इपीला है वो क्रेंग्शब कोपर बैटते पहले हम क्रेंक्शप्ट को पेट आएंगे यह देख़ें क्रेंक्शप्ट को यहाँ पर मार्क है वो सीधी बात है वो नीचे लेने की जो मार्क है और पिला जो अच्चे इनको उपर है वो उस पर मतलब उसके सामने सामने लगाने की बराबर अब यह दूसरे उपर लेंगे camshaft अब यह देखो camshaft उपर लेनेगा और इस मार्क पर ओ चेन का मार्क है उस पर लागा देने की अब मैं दूसरा भी देखता हूँ यह दूसरा नीचे गाये तो मैं इसको घुमा लेता हूँ उपर करता हूँ यह देखो इधर timing chain के उपर इधर मार्क है तो कि उड़ाट अपने को इधर उपर लेना है timing chain के मतलब उपर तो मैं उसको घुमा लेता हूँ यह देखो आप मैंने उसको लगा देए यह डॉट को भी और इधर को भी यह दोनों आगे अब मैं इसको थोड़ा मतलब ताइट कर देता हूँ थोड़ा थोड़ी चेंग लूज इधर भी प्याड बैटने के तो प्याड भी बैटना चाहिए इसलिए मैं थोड़े उसको ताइट कर देता हूँ इससे पाने से दोनों साइट भी आप मैं इधर हम प्याड लगाएंगे प्याड भी बैटने को भी इजी है मतलब उसको कुछ लॉक नहीं नेट भूल्ट नहीं है उपर से बैटते हैं इसको लॉक और नट नहीं है तो जो अपना उसका ऑईल पंप कवर है वे इस पे मतलब वो फिट होता है तो इसको जरूद नहीं है मैं इस साइड का भी लगा देता हूँ प्याड का कवर प्याड लेवर सॉरी इस साइड को भी लॉक और बोल्ट नहीं है अभी इट्टेशनर को बोल्ट है इट्टेशनर आप उसे लॉक करके लगा सकते हैं मैं दो ऐसे लागा रहा हूँ तो आप उसे लॉक करके लगाई अभी मैं इसको ताइट करके लेदा हूँ अभी मैं एक बार फिर से आपको दिखाता हूँ कि क्या क्राइंग शफ्ट का और क्राइंग शफ्ट का लॉक कैसे अभी मैं इसको ताइट करके लेदा हूँ बाद में फिर तो यह देखू एक क्राइम सब को उपर और जाइन को पर यह देखूम के उपर और जाइन को पर पीला टेश् तो आप लोगों को वीड़ाज चला गओ तो प्लीज लाइक करें, शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, मिलते हैं अगले विडियों में करें चो तो आपको बोगों करें, आने अटको अच्छाइब जरूर झाना, मिलते हैं ऊचक्छाइब जरूर छाएब जरूरूरूर करें जरूरू करें।